देख कैसे मर रहे हैं तेरी आक्टिंग देखके इतके मोके पर रिलिच हुई इस साल की वनब दा बिगेश्ट एक्सेन फिल्म बड़े मिया छोटे मिया जिस फिल्म में आक्षे कुमार और टाइगर सुरुप देखने को मिले थे इस फिल्म को सिनमा घरों में आज हो चुके हैं चार दिन और फिल्म ने चार दिनों में हिंदुस्तान में तो बड़िया कमई की लेकिन दोस्तों फिल्म का जो वर्ड़ वाइट कलेक्सन है वो पूरी तरह से कमाल का हो चुका है वही इर्सी के साथ रिलिज हुई मास माराजा अजे दियुगन की फिल्म मेदान जिस फिल्म ने बॉक्स ओफिस पर धीमी सुरुवात ली थी लेकिन दोस्तों फिल्म बड़िया है जिसके चलते इस फिल्म के कलेक्सन में तीसरे दिन और चोथे दिने एक बड़ा उच्छा पूर की कमाई की तो चलिए सुरुवात करते हैं देखते रहिएगा पूरा वीडियो साथ इस साथ कमेंट करके बताईएगा कि मेदान और बड़े मिया छोटे मिया में आपको कौन सी फिल्म सबसे बेश्ट लगी सबसे पहले अगर बात करें मास माराजा अजे दियुगन क इस फिल्म को जो रिव्यूस मिले थे वो फुल पोजटीव थे फिर चाहे वो क्रीटिक्स के हो या पब्लिक के सब ने फिल्म की जम जम कर तारीफे की थी और कहीं ना कहीं दोस्तो इतनी तारीफों के बाद लगा था कि आप तो ये फिल्म box office को पूरी तरह से फाड के रख खुसी हुई कि चलो एक अच्छी फिल्म बोक्सोफिस पर फाइनली अब अच्छा कलेक्शन करने लग चुकी है लेगन दोस्तों आपको बता दी कि चोते दिन संडे होने के वज़े से फिल्म की जो कमई है वो आप तक जितने भी दिन गयना उन सबसे काफी जादा बेतर रही जिया दोस्तों अगर बात करें मेदान के चार दिनों के टोटल कलेक्शन के बारे में दोस्तों मेदान फिल्म ने पहले दिन इंडिया नेट कलेक्शन 7 करोड 25 लाख रुपे का किया था वही तीन दिनों में फिल्म का All India Net Collection 16,75,000,000 रुपे का हो चुका था हाला कि दोस्तों ये फिल्म आज यानिके अपने चोथे दिन इंडियानेट कलेक्षन कर रही है 8,20,000,000 रुपे इसली के साथ दोस्तों मेंदान का सुरुवाती चार दिनों के अंदर इंडिया नेट कलेक्शन 24 करोड 95 लाक रुपे का हो चुका है तो इंडिया ग्रोस कलेक्शन 29 करोड 7 लाक रुपे बता दो दोस्तो चार दिनों में फिल्म का जो वल्ड वाइट बोक्स ओपिस कलेक्शन है वो 36 करोड 90 लाक रुपे का हो चुका है तो दोस्तो चार दिनों के वीकेंड में तो फिल्म ने बॉक्स अफिस पर एक तरह से ठीक ठाक कमई कर ली है आप देखते हैं कल है मंडे तो कल से ये मूवी के इसा परफॉर्म करती है वही दोस्तो अब अगर बात करें 2024 की बिगेश्ट एक्सन फिल्म बड़े मिया छोटे मिया के बारे मी अली अबबास जफर के डायरिक्सन में बनी बड़े मिया छोटे मिया जिस फिल्म में पहली बार एक्सन किंग अक्षे कुमार और टाइगर सुरूप साथ देखने को मिल हैं बताना चाहूंगो दोस्तो ये फिल्म हिंदी के अलावा तमिल तेलगु मलियालम कन्नडा यानि कि साउथ भासाओं में भी डब होकर रिलिज हुई थी लेकिन दोस्तो इस फिल्म का साउथ में उतना ज्यादा प्रमोस्टन नहीं किया गया था जिसके चलते इस फिल्म क कमई साउथ लेंग्विजेस से उतनी खास नहीं रही लेकिन दोस्तो आपको बता दे कि ये फिल्म विदेशों में पूरी तरह से दिन पे दिन धमाका करते जा रही है जिया दोस्तो अब भी तो फिल्म को चार दिन हो है लेकिन फिल्म ने चार दिनों में इंडियन बॉक्स ओफिस कलेक्शन 36 करोड 33 लाक रुपे का किया था वही दोसरे दिन फिल्म का जो वल्ड वाइड बॉक्स ओफिस कलेक्शन है वो 18 करोड 81 लाक रुपे का रहा हाला कि दोस्तो तीसरे दिन फिल्म का जो सिर्प इंडिया नेट कलेक्शन है वो ही 8 करोड 70 लाक रुपे की रें और संडे होनी के वज़े से फिल्म के अप्टरनोन यूनिंग और नाइट सोस की बुकिंग भी काफी सोलिड हो गई है तो जो रिपोड अभी तक आई है उसके मताबिक बड़े मिया छोटे मिया फिल्म अपने चोते दिन इंडिया नेट कलेक्शन कर रही है 10 करोड 80 लाक रु वाइट बॉक्स ओफिस कलेक्शन है वो 90 करोड 11 लाक रुपे का हो चुका है जया दोस्तों फिल्म 4 दिनों में दुनिया भर से लगभग 90 करोड रुपे की सामधार कमई कर चुकी है तो दोस्तों इस फिल्म का जो 4 दिनों का कलेक्शन है वो आजे देवगन की मेदान से भी चलेगी लेकिन दोस्तों अगर फिल्म के कलेक्शन कल जादा ही ड्रोप हो गए तो फिर कसाएद ये मुवी बॉक्स ओफिस पर हम सब की उमीदों इतनी कमई नहीं कर पाएगी हलागी दोस्तों अगर आपने इस सब्सक्राइब करना बिलकुल ना भूले मैं मिलता हूँ आप से अगले वीडियो में जब तक के लिए खायाल रखे अपना और अपने माता पिता का जेहिंद वंदे मातरम